नमस्कार, welcome, बहुत स्वागत है आपका आश्रम यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे हथेली के कुछ ऐसे दुर्लभ चिन्हों के विषय में जो जातक को काफ़ी धनवान और सफल बनाते हैं। धनवान और सफल सभी व्यक्ति बनना चाहते हैं। आप अपने कृपया हथेली को देखिए। हमारी लाइफ लाइन का प्रारंभ इस स्थान से होता है और ठीक इसी स्थान से हमारी मस्तिष्क रेखा भी का भी प्रारंभ होता है। यहाँ पे कुछ ऐसे चिन्ह होते हैं जो हमारी सफलता और महत्वाकांक्षा के विषय में बताते हैं। जैसे कि यहाँ पर कुछ चिन्ह इस प्रकार से आपको जाती हुई यहाँ गुरु पर जाती हुई नजर आ सकती है। जैसे कि इस हथेली में दिख रहा है एक चिन्ह, दो चिन्ह, ये एक से अधिक हो सकती है, दो तीन चार भी यहाँ से हो सकती है। तो इस प्रकार के चिन्ह यदि आपके हथेली में बनता हो तो ये बहुत ही अच्छा और शुभ चिन्ह ज्योतिषी शास्त्र के अनुसार माना जाता है। क्योंकि ये चिन्ह जो है आपके जीवन रेखा से निकल रही है, मतलब लाइफ लाइन से ये रेखा निकल रही है और ये जा कहाँ रही है, आपके Guru parwat क्षेत्र पर। ये आपका Guru parwat क्षेत्र है। Guru parwat क्या दिखलाता है? Guru parwat समाज में अच्छे प्रतिष्ठा को दिखलाता है, समाज द्वारा प्राप्त होने वाले मान सम्मान को दिखलाता है, आपके सामाजिक जीवन में आपके कर्तव्य, लोगों के बीच में आपका सामंजस्य, लोगों के बीच में आपका नाम, यश, मान सम्मान, मूल रूप से मान सम्मान, राजनीतिक सफलता और लोगों के बीच में आपकी बुद्धिमत्ता, ज्ञान। मतलब गुरु का अर्थ एक तरह से आप गुरु की ओर तरह ले सकते हैं कि लोग इन्हें अच्छा मानते हैं, किसी भी चीज़ में अग्रतर मानते हैं, आपकी बातों को मानते हैं। यदि Guru parwat यहाँ अच्छे अवस्था में तो ऐसे लोग आपको मठाधीश मिल सकते हैं, धर्म के अच्छे जानकार मिल सकते हैं, अध्यात्म में रुचि रखने वाले हो सकते हैं। इस प्रकार की चीज़ों को दिखलाता है। तो जब आप धर्म अध्यात्म की ओर जुड़ते हैं तो लोग ऑटोमेटिक जो है आप किसी भी क्षेत्र में विद्वान हो सकते हैं, शिक्षा के क्षेत्र में हो सकते हैं, किसी विशेष कार्य में आपके पास विद्वता हो सकती है, ज्ञान हो सकता है। ऐसा कोई आवश्यकता नहीं है कि आपके पास कॉलेज की ही डिग्रियां अधिक हो, ऐसी कोई आवश्यकता नहीं है। क्योंकि गांव के अनपढ़ व्यक्ति भी कभी-कभी बहुत ही जानकार होते हैं, बहुत ही अधिक ज्ञान रखते हैं किसी विशेष क्षेत्र में। तो इस प्रकार की चीज़ें दिखलाती है और ये च-, ये आपकी दिखलाती है सब कुछ पाने की इच्छा, बहुत बड़ा करने की इच्छा, छोटी चीज़ें नहीं दिखलाती। ये दिखलाती है जीवन में अधिक सफलता, बड़ी सफलता, बड़ा धन, इस प्रकार की चीज़ों को। तो ये दो तीन रेखाएं मिलना एक दुर्लभ संयोग होता है। इसमें ध्यान देने की बात है कि ये रेखाएं आपस में एक दूसरे को काटे नहीं, काटने पे इसके परिणाम बदलते हैं, शुभ अशुभ भी हो सकते हैं। और साथ में ये जितने साफ सुथरे स्पष्ट होंगे इसके परिणाम इतने अच्छे यहाँ देखने को आपको प्राप्त होंगे। विशेषकर काटने वाली रेखाएं होती क्या है कि यहाँ से हृदय रेखा से निकलती हुई रेखा काट देती है, कभी कभी कोई रेखा इस प्रकार से निकलती है या यहाँ से काट देती है, तो उसके परिणाम कुछ बदल जाते हैं। आइए दूसरी दुर्लभ चिन्ह जो हथेली में मिलती है वो हमारे इस क्षेत्र पर मिलती है, राहु क्षेत्र पर। और राहु का क्या कार्य है?
राहु व्यक्ति को सफल करता है। कब? राहु की सफलता जो व्यक्ति को स्टेप बाय स्टेप नहीं मिलती है, राहु की सफलता अचानक से मिलती है। व्यक्ति कोई भी क्षेत्र में कार्य करे, नौकरी करे, व्यवसाय करे, जो भी करे, तो उनकी सफलता अचानक से मिलती है। कहते हैं ना कुछ लोग रातों रात कोई व्यक्ति सफल हो जाता है, तो कुछ ऐसी स्थिति, वो परिश्रम कर रहे हैं, बिना परिश्रम के कुछ भी प्राप्त जीवन में नहीं होता है। परिश्रम कर रहे हैं लेकिन किसी किसी को अच्छे मौके मिल जाते हैं, अच्छे संयोग मिल जाते हैं कि वो व्यक्ति आगे बढ़ जाता है, तो ऐसी स्थिति देखने को मिलती है। राहु, अब राहु क्षेत्र पर बनने वाला त्रिभुज अति महत्वपूर्ण होता है। यह त्रिभुज कई प्रकार से बनता है, आपके लाइफ लाइन के संयोग से बनता है, आपके भाग्य रेखा के संयोग से बनता है, अन्य भी चीज़ों के संयोग से बनता है। लेकिन जो त्रिभुज सबसे अधिक महत्वपूर्ण होता है कि कोई रेखा इस प्रकार से आपके जो है मस्तिष्क रेखा तक कम से कम जाए, अधिक ऊपर चले जाए तो अधिक अच्छी अच्छी बात है, ये भाग्य रेखा का फिर पुनः यह मजबूत रूप ले लेगा। और दूसरी आपकी मस्तिष्क रेखा, ये आपकी हेडलाइन है, और तीसरी ये बुद्ध रेखा। ये अब ये ट्रायंगल जो है ये दिखलाता है धन के प्रभाव का, धन के आगमन को दिखलाता है, धन के प्रभाव को दिखलाता है लाइफ में, जीवन में। ये धन की तरलता को दिखलाता है। मतलब एक तो धन के स्टोर कैपेसिटी बनाता है कि आपके पास, इसे लोग धन की कोठी भी कहते हैं, तो ये एक महत्वपूर्ण चीज़ है, इसकी बनावट महत्वपूर्ण हो जाती है। ये किन किन रेखाओं के संयोग से बना है। सबसे अच्छी स्थिति होती है कि आपकी मस्तिष्क रेखा हो जाए, एक बुध की रेखा हो जाए, तीसरी जो है भाग्य रेखा हो जाए। ये एक महत्वपूर्ण और अच्छी सबसे अधिक शुभ स्थिति होती है। इसमें एक स्थिति बनती है त्रिभुज के अंदर में त्रिभुज बनना, जैसे दो त्रिभुज बन जाना, एक त्रिभुज ये बन गया, दूसरा त्रिभुज ये बन गया, या फिर स्वतंत्र रूप से भी इसके अंदर में एक ट्रायंगल का निर्माण बन जा हो जाता है कभी-कभी इस प्रकार से। तो ये एक महत्वपूर्ण और दुर्लभ चिन्ह माना जाता है। ऐसे व्यक्ति की खास करके धन के मामले में बहुत अधिक सफल होते हैं, धन अत्यधिक मात्रा में होता है। और दूसरी बात है कि इनकी कार्य क्षेत्र कई हो सकते हैं। धन का आगमन एक, एक दो नहीं, तीन नहीं, कई क्षेत्रों से इनके पास धन आ सकता है, किसी एक क्षेत्र पर डिपेंड नहीं हो सकते हैं। हो सकता है ये सर्विस में हो तो कोई बिजनेस से धन आ जाए, बिजनेस के साथ साथ हो सकता है कि इनको खेतीबाड़ी से धन आ जाए, कॉन्ट्रैक्टर से आ जाए, मतलब कई एक क्षेत्र हो सकते हैं धन के आगमन का। धन का आगमन, धन का प्रभाव, धन की तरलता इनके जीवन में बहुत अधिक होती है, इसलिए धन की कोठी महत्वपूर्ण मानी जाती है। तो ये जो चिन्ह है, ये चिन्ह दुर्लभ चिन्ह मानी जाती है, मतलब सभी जातक के हथेली में ऐसी चिन्ह देखने को आपको प्राप्त नहीं होगी। तो आज के अंक में इतना ही, मिलते हैं अगले अंक में, पुनः कुछ चीज़ों की बात करेंगे। धन्यवाद।